Uttar Pradesh में रामपुर खतौली में विधानसभा उपचुनाव होने हैं तो मैनपुरी में लोकसभा का उपचुनाव होना है। तमाम सारी राजनीतिक पार्टियां तैयारी कर रही है, लेकिन इस बीच azam khan सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं कि उनकी विधानसभा सदस्यता गलत तरीके से रद्द की गई है। हमारे साथ बातचीत की मौजूद है उत्तर प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री ANIL RAJBHAR जी। सर, azam khan का आरोप है कि सदस्यता गलत तरीके से रद्द की गई, सुप्रीम कोर्ट आज इस पर सुनवाई भी करेगा।
देखिए, माननीय न्यायालय का फैसला हुआ और उसके तहत उनकी सदस्यता गई। अब वो सुप्रीम कोर्ट आए हैं, आज सुनवाई है। माननीय न्यायालय जो फैसला करेगा उसका आदर है, उसका सम्मान है। तो इन लोगों को न भारत की न्यायपालिका पर कोई भरोसा है, इनके बयान उठाकर देखिए, पहले के भी बयानों को उठाकर देखिए। जब भगवान श्री राम के अयोध्या पर इन फैसला किया माननीय न्यायालय ने, तब इनके बयान उठाकर देखिए। इनकी, इनके व्यवहार, इनकी बात, इनके बयान ये प्रमाणित करते हैं कि कभी भी भारत की न्यायपालिका पर इनको भरोसा नहीं रहा, भारत के संविधान पर इनको भरोसा नहीं रहा, भारत की लोकतांत्रिक प्रतिष्ठानों पर इनको भरोसा नहीं रहा। तो आज गए हैं माननीय न्यायालय, जो फैसला करेगा उसका स्वागत है, हम लोगों को कोई ऐतराज नहीं है। वो तो कोर्ट का फैसला पहले था जिसके तहत सदस्यता गई है, आगे माननीय सर्वोच्च न्यायालय का जो आदेश होगा उसका पालन है।
विधानसभा के उपचुनाव भी होना है और लोकसभा का भी उपचुनाव होना है, किस तरीके से तैयारियां हैं? अपर्णा यादव की भी बात चल रही मैनपुरी से चुनाव लड़ाने की, तो वहीं आजमगढ़, आ, azam khan की जो पत्नी है उनकी भी चर्चा है कि रामपुर से वो चुनाव लड़ सकती हैं।
देखिए, हमारे यहाँ उम्मीदवार कौन होगा ये तो राष्ट्रीय नेतृत्व इसका फैसला करता है। हम सभी कार्यकर्ता कमल निशान को अपना उम्मीदवार मानकर अपनी तैयारी करते हैं और साल के तीन सौ पैंसठों दिन हमारे यहाँ तैयारी चलती है और धरातल पर काम होता है। हम पूरी तरीके से तैयार हैं। जैसे आजमगढ़ जीते थे, रामपुर जीते थे, उसी तरीके से जनता के प्यार और आशीर्वाद से, समर्थन से बाकी भी बाई इलेक्शन सब जीतेंगे।
सर, लग रहा है कि रामपुर में जिस तरीके से azam khan की वहां पे रुतबा रहा है और कभी रामपुर आप सीट नहीं जीत पाए हैं और मैनपुरी भी नहीं जीत पाए हैं, तो लग रहा है कि इस बार जीतेंगे?
नहीं, आजमगढ़ के भी परिणाम आप देखिए, एक आध बार को आप छोड़ दीजिए और फिर रामपुर का वही रामपुर है। अभी कुछ दिन पहले वहां उपचुनाव हुआ, वहां का भी परिणाम देख लीजिए। यही तो कहा गया कि ये हमारा गढ़ है, ये हमारा किला है, कभी ढह नहीं सकता, हम कभी टूट नहीं सकता। लेकिन उत्तर प्रदेश की सम्मानित जनता ने जातीय बंधनों को तोड़कर और कमल निशान पर अपनी, अपना बटन दबाकर और जिस तरह से समर्थन किया, वो एक बहुत बड़ा देश की राजनीति में जो परिवर्तन आ रहा है उसका एक मैसेज है। उस मैसेज को आज भी विपक्ष ग्रहण करने का काम नहीं कर रहा है, स्वीकार करने का काम नहीं कर रहा है कि जनता चाहती क्या है।
जनता उत्तर प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाना चाहती है, सशक्त और समृद्ध बनाना चाहती है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी के साथ उत्तर प्रदेश की सम्मानित जनता खड़ी है। इस बात को एक सीधी सी लाइन को ये लोग समझते नहीं और आरोप लगाने के लिए, विरोध करने के लिए भारतीय जनता पार्टी को टारगेट करके बस आरोप लगाना है, कुछ भी बोल दीजिए भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ।
सर, एक सवाल और है, अब्बास अंसारी के खिलाफ ईडी की कार्रवाई चल रही है, वहीं ओम प्रकाश राजभर ने कहा है कि वो हमारे विधायक नहीं, samajwadi party के विधायक हैं, जबकि चुनाव सुभाषपा के सिंबल पर ही अब्बास अंसारी ने लड़ा है।
अब भाई देखिए, इससे बड़ी धूर्तता की बात कुछ हो नहीं सकती। आप जिसके गाड़ी में बैठकर देश के सबसे बड़े माफिया से मिलने आप सहारनपुर तक जाते हैं, आप चित्रकूट और बांदा तक की यात्रा करते हैं उसकी गाड़ी में बैठ के साथ में, खुलेआम मीटिंग करके जिसके समर्थन में वोट मांगते हैं, और आज क्या है ये? मतलब इतना जनता को ना समझ समझ लिया है, जो मन में आए वो कह देना, जो मन में आए वो कर देना। तो अब ये इस तरह की राजनीति का एक ये आखिरी समय चल रहा है। जनता बहुत अच्छी तरीके से इन लोगों को समझ गई है। आज सबक सिखाने के लिए जनता पूरी तरीके से तैयार बैठी हुई है। ये जो बयान है ना, ये बयान नहीं है, ये सहारा खोजने का एक प्रयास है कि अगला कौन हमें सहारा देगा। अब कोई सहारा नहीं देने वाला। अब ये राजनीति की जो दुकान ये लोग चलाते हैं, और दुकान पूरी तरीके से जनता बंद करने जा रही है।
सर, एक आखिरी सवाल है, आप वाराणसी से विधायक हैं, वाराणसी से अगर बात करें तो वाराणसी कोतवाल बाबा काल भैरव को कहा जाता है, उनकी सौ फीट की प्रतिमा अब लगाने की तैयारी है, कितना पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा?
अभी देखिए, अभी तो देश के ही पर्यटक बनारस में आ रहे हैं। अभी देव दीपावली बीती है और मैं सही कह रहा हूं, जिस दिन दुनिया से लोग आने लगेंगे, पूरी तरीके से कोविड का जो प्रतिबंध है वो हट जाएगा, तो आप कल्पना नहीं कर सकते। अभी देव दीपावली पर बड़े से बड़े होटल हों, छोटे से गेस्ट हाउस हों, छोटे छोटे होटल हों, हमारी धर्मशालाएं हों, कहीं पैर रखने की जगह नहीं थी। भगवान काल भैरव तो जानते हैं कि बनारस में जो भी आता है भगवान काल भैरव को पहला प्रणाम करता है, पहला सम्मान देता है। तो भगवान काल भैरव आप देखिए कहाँ स्थापित हैं, है ना। अब तो जैसे बाबा विश्वनाथ का कॉरिडोर बना, भगवान काल भैरव का भी कॉरिडोर बने, उनको और भी आ, सम्मान हम लोग दे पाएं, वहाँ और भी विकास हो पाए, तो हम सब लोगों के लिए सौभाग्य की बात है। और देश से आने वाले जितने श्रद्धालु हैं, जितने उनके भक्त हैं, उनके लिए एक अच्छा काम है।
शुक्रिया हमसे बातचीत करें। तरीके से सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं, कोर्ट अपना निर्णय लेगा, लेकिन पूरी तरीके से न्याय सम्मत कार्रवाई उनके खिलाफ की गई है। कमिश्नर धर्मरत्न के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।